नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आईएएस पूजा सिंघल की रिमांड पाँच दिन और बढ़ी। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार Jharkhand कैडर की आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल और सीए सुमन कुमार सिंह की रिमांड अवधि पूरी होने के बाद उन्हें Ranchi के सिविल कोर्ट स्थित ईडी की अदालत में पेश किया गया। पूजा सिंघल की रिमांड अवधि पाँच दिन और बढ़ा दी गई है, जबकि सीए सुमन सिंह को होटवार जेल भेज दिया गया। बता दें, पिछले दिनों चार दिनों के लिए इनकी रिमांड और बढ़ा दी गई थी। आपको बता दें कि ईडी की टीम पिछले कुछ दिनों से कई पहलुओं पर उनसे पूछताछ कर रही है। इसमें ईडी को कई अहम सुराग मिले हैं। ईडी ने पूजा सिंघल को 11 मई को गिरफ्तार किया है। इसके बाद से रिमांड पर लेकर पूछताछ की जा रही है। Jharkhand में 26 मई तक बारिश। Jharkhand में 26 मई तक बारिश की संभावना है। शुक्रवार को उत्तर पूर्वी एवं दक्षिण पूर्वी भागों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई। राज्य में अगले दो दिनों तक अधिकतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। इसके बाद अगले दो से तीन दिन इसमें धीरे धीरे गिरावट हो सकती है। मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। इसके अनुसार मेघ गर्जन के साथ वज्रपात की भी आशंका है। Jharkhand के थोक व्यापारियों का आंदोलन स्थगित। मंडी शुल्क के विरोध में Jharkhand के थोक व्यापारियों का आंदोलन शुक्रवार को स्थगित हो गया। राज्य के संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम के आश्वासन के बाद व्यापारियों ने अपना आंदोलन स्थगित किया है। साथ ही दूसरे राज्यों से खाद्यान्न की आवक को दोबारा शुरू करने का निर्णय लिया है। बता दें कि Jharkhand राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक 2022 को निरस्त करने की मांग को लेकर 16 मई 2022 से राज्य के थोक व्यापारी आंदोलन पर थे। इस दौरान दूसरे राज्यों से खाद्यान्न का आवक नहीं करने का निर्णय लिया था। जांच के घेरे में Ranchi उपायुक्त छवि रंजन। Jharkhand हाईकोर्ट ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के करीबियों द्वारा सेल कंपनियों में निवेश करने व अनगढ़ा में माइनिंग लीज आवंटन मामले में दायर जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए फटकार लगाई है। बता दें, chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई के दौरान मौखिक टिप्पणी करते हुए कहा है कि कोर्ट को सौंपे गए दस्तावेज को देखने से लगता है कि मामला जनहित से जुड़ा हुआ है और महत्वपूर्ण है। खंडपीठ ने Ranchi डीसी के स्पष्टीकरण को देखे व प्रार्थी का जवाब सुनने के बाद गंभीर टिप्पणी करते हुए सरकार से पूछा कि क्या कोई आरोपी अधिकारी कोर्ट में शपथ पत्र दायर कर सकता है? उपायुक्त Ranchi किस किस मामले में आरोपी हैं, उस मामले की क्या स्थिति है, ट्रायल का क्या स्टेटस है?
खनन पट्टा मामले में सीएम हेमंत ने चुनाव आयोग को सौंपा जवाब। रांची जिला अंतर्गत अनगढ़ा प्रखंड में अठासी डिसमिल पत्थर खदान लीज मामले में सीएम हेमंत सोरेन ने चुनाव आयोग को अपना जवाब भेज दिया है। सीएम श्री सोरेन पद पर रहते हुए खनन पट्टा लेने का आरोप है। चुनाव आयोग ने सीएम श्री सोरेन को 20 मई 2022 तक जवाब दाखिल करने का नोटिस जारी किया है। बता दें, इस मामले में सीएम श्री सोरेन ने एक माह का समय मांगा था, जिसे चुनाव आयोग ने अस्वीकार करते हुए 20 मई तक जवाब देने को कहा था। चुनाव आयोग को जवाब भेजने के लिए गुरुवार को लीगल टीम दिल्ली पहुँची थी। सीएम की लीगल टीम जवाब देने को लेकर सभी तैयारियाँ पूरी कर ली थी। Jharkhand के 80 प्रतिशत स्कूलों में कंप्यूटर, लेकिन इंटरनेट सुविधा नहीं। Jharkhand के विद्यालयों में कंप्यूटर तो है, लेकिन इनमें इंटरनेट की सुविधा ही नहीं है। निजी स्कूलों की तुलना में कंप्यूटर की सुविधा वाले सरकारी स्कूलों की संख्या अधिक है। बता दें, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार राज्य के उनासी पॉइंट आठ दो फीसदी स्कूलों में कंप्यूटर है, पर इंटरनेट की सुविधा बत्तीस पॉइंट चार नौ फीसदी स्कूलों में ही है। रिपोर्ट में सरकारी व निजी स्कूलों की अलग अलग जानकारी दी गई है। रिपोर्ट के अनुसार राज्य के चौरासी पॉइंट सात नौ फीसदी स्कूलों में कंप्यूटर है, जिनमें मान्यता प्राप्त इक्यासी फीसदी निजी स्कूलों में इसकी सुविधा है। पलामू में तीसरे चरण के मतदान की तैयारी। पलामू में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव चार चरणों में होना है। प्रथम एवं द्वितीय चरण का चुनाव संपन्न हो गया है। अब तीसरे चरण के चुनाव की प्रक्रिया चल रही है। जिले के लेस्लीगंज, सतबरवा, पांकी मनातू एवं तरहसी प्रखंड के 910 मतदान केंद्रों पर 24 मई को मतदान होगा। बता दें, शुक्रवार को पलामू के उपायुक्त शशि रंजन एवं पुलिस अधीक्षक चंदन कुमार सिंह ने तीसरे चरण के चुनाव को लेकर अब तक की गई प्रशासनिक तैयारी की समीक्षा की। एनआईसी के सभागार में वर्चुअल समीक्षा बैठक हुई। इसमें संबंधित प्रखंड के बीडीओ, सीओ, एसडीपीओ आदि मौजूद थे। गुमला में प्लेसमेंट के नाम पर ठगी। गुमला के अड़सठ छात्र छात्राओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ का मामला सामने आया है। प्लेसमेंट के नाम पर छात्रों से ठगी की गई है। मामला इतना बढ़ा कि छात्रों को उग्र रूप अपनाना पड़ा। हंगामा हुआ, हाई वोल्टेज ड्रामा चला। बता दें, कॉलेज प्रशासन की नहीं चली तो एसडीओ रवि आनंद को बुलाना पड़ा। इसके बाद छात्र शांत हुए। बता दें कि S K H Y tech Ahmedabad में नौकरी के लिए प्लेसमेंट किए जाने वाले छात्र छात्राओं ने गुमला के चंदाली स्थित पॉलिटेक्निक कॉलेज एवं ऋषभ इंटरप्राइजेज कंपनी पर नौकरी देने के नाम पर धोखाधड़ी करने का आरोप लगाते हुए कॉलेज में साढ़े चार घंटे तक हाई वोल्टेज ड्रामा किया।
हजारीबाग में मुखिया के विजय जुलूस में मारपीट, एक की मौत। हजारीबाग जिले के चौपारण स्थित ग्राम पंचायत पडरिया में नवनिर्वाचित मुखिया पप्पू रजक के विजय जुलूस में 19 मई की देर रात मारपीट हो गई। घटना में आधा दर्जन लोग घायल भी हो गए। गंभीर रूप से घायल वीरेंद्र सिंह की मौत शुक्रवार को इलाज के दौरान रांची में हो गया। अन्य घायलों में सुनील सिंह, राजेश सिंह, लोकेश सिंह एवं सुमन कुमार सिंह का इलाज चल रहा है। मौत की खबर मिलते ही वीरेंद्र सिंह के परिजनों ने मारपीट करने वाले की गिरफ्तारी की मांग को लेकर केंदुआ मोड़ के पास नेशनल हाईवे दो को जाम कर दिया। इस मामले में थाना में चार आवेदन दिए गए हैं। टेंडर फंडिंग मामले में एनआईए ने चतरा और रांची में की छापेमारी। टेंडर फंडिंग मामले में एनआईए की टीम ने शुक्रवार को चतरा जिला के पिपरवार और रांची के कांके क्षेत्र में छापेमारी की है। इस दौरान टीम ने पिपरवार में एक साथ छह रसूखदार लोगों के यहाँ छापेमारी की। वहीं पिपरवार के अलावा रांची के कांके स्थित बबलू सागर मुंडा के फ्लैट में भी छापेमारी की गई। छापेमारी करीब नौ घंटे तक चली। इस दौरान बिलारी में पूर्व उप प्रमुख बबलू सागर मुंडा, किस्टो में जानकी महतो, बेती में रोहन गांझू, बेती पंचायत के पूर्व उप मुखिया नागेश्वर गांझू एवं जोभिया में महेंद्र गांझू के यहाँ चल अचल संपत्ति के दस्तावेज खंगाले गए। महिला अपराध पर लगेगा अंकुश। झारखंड के पलामू जिले के तीन महिला थानों में महिला हेल्प डेस्क शुरू किया गया है। शुक्रवार को इसकी शुरुआत पलामू के पुलिस अधीक्षक चंदन सिन्हा ने सदर थाना से की। इस समारोह में पंद्रह महिला पुलिस पदाधिकारियों को एसपी श्री सिन्हा ने स्कूटी व टैब सौंपा। पलामू एसपी ने कहा है कि महिलाओं पर हो रहे अपराध की रोकथाम के लिए महिला हेल्प डेस्क की शुरुआत की गई है। पहले संसाधन के अभाव में त्वरित कार्रवाई करने में परेशानी होती थी, लेकिन अब पुलिस को संसाधन उपलब्ध कराया जा रहा है ताकि आमजनों की समस्याओं के समाधान में विलंब न हो। रियल टाइम में पीड़ित महिलाओं को सहायता पहुंचाने में महिला हेल्प डेस्क की महत्वपूर्ण भूमिका होगी। तीसरे चरण के लिए लोहरदगा एसपी ने किया दौरा। झारखंड पंचायत चुनाव के तीसरे चरण का चुनाव 24 मई 2022 को है। इसको लेकर प्रत्याशी समेत प्रशासनिक अधिकारी रेस में हैं। इसी के तहत लोहरदगा एसपी आर रामकुमार ने सेन्हा थाना क्षेत्र के संवेदनशील एवं अति संवेदनशील बूथों का निरीक्षण करते हुए विधि व्यवस्था का जायजा लिया। बता दें कि लोहरदगा के दो प्रखंड कुड्डू और सेन्हा में 24 मई को वोटिंग है। दो साल बाद सावन में श्रद्धालुओं की उमड़ेगी भीड़। श्रावणी मेला को ध्यान में रखते हुए श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए देवघर के हिंदी विद्यापीठ परिसर का उपयोग होल्डिंग पॉइंट के रूप में करने का निर्णय लिया गया है। आपदा प्रबंधन अधिनियम के तहत इस परिसर का अधिग्रहण किया जाएगा। साथ ही देवघर परिसदन का जीर्णोद्धार और सौंदर्यीकरण कार्य में जोर देने का निर्देश दिया गया। ये निर्देश डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने श्रावणी मेला की तैयारियों को लेकर विभिन्न विभागों के कार्यों की ऑनलाइन समीक्षा बैठक में की।
खदान लीज मामले में 24 को विशेष सुनवाई। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को खनन लीज आवंटन और सेल कंपनियों में निवेश मामले में सुप्रीम कोर्ट में शुक्रवार को आंशिक सुनवाई हुई। अब इस मामले में 24 मई को अगली सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट के justice U U Lalit, justice S R Bhat और जस्टिस एस धुलिया की अदालत ने राज्य सरकार की अपील याचिका को अवकाशकालीन पीठ में भेजते हुए 24 मई को सुनवाई की तिथि निर्धारित कर दी है। इसी दिन सुबह ग्यारह बजे Jharkhand हाई कोर्ट में भी इस मामले में सुनवाई होनी है। Jharkhand डीजीपी ने कहा, काले धंधे वाले की खैर नहीं। पुलिस मुख्यालय में शुक्रवार को डीजीपी नीरज सिन्हा ने सभी जिलों के एसएसपी, एसपी, रेंज डीआईजी व प्रक्षेत्रीय आईजी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर राज्य में अपराध व विधि व्यवस्था की समीक्षा की। उन्होंने बैठक में सभी जिलों को स्पष्ट रूप से चेतावनी दी है कि अगर कहीं से भी बालू, कोयला, पत्थर के अवैध धंधे की शिकायत मिली तो संबंधित जिले के स्थानीय अधिकारी नपेंगे और उनके विरुद्ध ठोस अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने सभी जिलों को बिंदुवार आदेश जारी कर दिया है। ईडी ने कहा, मुंह खोलिए नहीं तो हमारे पास दूसरे तरीका भी हैं। Jharkhand की निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल की रिमांड अवधि बढ़ाने के लिए ईडी ने कोर्ट में जो तर्क दिया, उसमें यह भी बताया कि जिला खनन पदाधिकारी पूछताछ में शामिल नहीं हो पाए हैं। एक ने बेटी की शादी के चलते नहीं आने की बात कही है। इस पर कोर्ट ने ईडी ने कहा कि अगर वे नहीं आएंगे तो ईडी के पास पूछताछ के लिए और कोई तरीका नहीं है। इस पर ईडी ने कहा कि अगर वे नहीं आएंगे तो ईडी के पास दूसरे तरीके भी हैं। इशारे इशारे में ईडी ने यह संकेत दे दिया है कि जो जिला खनन पदाधिकारी समन के बाद ईडी कार्यालय नहीं पहुंचेंगे, उनसे ईडी सख्ती से भी पेश आ सकता है। यूक्रेन से लौटने वालों को पूरा खर्च देगी सरकार। यूक्रेन से लौटने वालों को सरकार पूरा यात्रा खर्च देगी। आवेदक को अपने जिला मुख्यालय पहुंचने तक के खर्च का भुगतान किया जाएगा। Jharkhand आपदा प्रबंधन प्राधिकार ने इस संबंध में पूर्वी सिंहभूम सहित सभी जिला प्रशासन को निर्देश दिए हैं। प्राधिकार की ओर से भेजी गई चिट्ठी के बाद जिला प्रशासन ने यूक्रेन से लौटने वालों को फोन कर आवेदन करने के लिए कहा है। सभी लौटने वालों को इसके आवेदन का प्रारूप उपलब्ध करा दिया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.